गर्मियों के दिन में ठंडा ठंडा कुछ खाने को मिल जाता है तो मज़ा ही आ जाता है। तो फ्रेंड्स, इस custard के रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा, मिनटों में बनता है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बनता है। इसे बनाना बच्चों का खेल है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। custard बनाने के लिए सबसे पहले custard पाउडर ले लेना है। एक प्याला में custard पाउडर हमने यहाँ चार चम्मच लिया है। अब इसमें रूम टेम्परेचर के Milk को डाल देना है। एक कप मैंने यहाँ दूध डाला है। इसका custard का अब हमें घोल बना देना है। अगर आप custard थोड़ा पतला रखना चाहते हैं तो custard पाउडर तीन चम्मच इस्तेमाल कीजिए। मैं यहाँ गाढ़ा custard बना रही हूँ तो चार चम्मच इस्तेमाल कर रही हूँ। एक पतीले में मैंने यहाँ दूध गर्म कर लिया है। एक लीटर दूध लिया। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तब इसमें चीनी डाल देना है। मैंने यहाँ एक कप के लगभग चीनी डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दें। इसके बाद हमें फ्लेम कर देना है, बिल्कुल लो कर देंगे। इसके बाद एक हाथ से चम्मच इस तरीके से चला चला के हमें custard का जो दूध में बना के घोल रखा था उसे डाल देना है। ऐसे दो से तीन मिनट तक पका देना है। देखिए ये गाढ़ा हो गया, फ्लेम ऑफ कर देंगे और थोड़ा इसे ठंडा होने देंगे। जब ठंडा हो जाएगा, जिस बर्तन में भी आप इसे सेट करना चाहते हैं उसमें पूरा पलट दे। देखिए इस तरीके से डाल देना है। इसे अच्छे से कवर कर देंगे और फ्रीज़ में डाल देंगे। कम से कम तीन से चार घंटा फ्रीज़ में डाल दे या ओवरनाइट छोड़ दे, ये एकदम गाढ़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप पहले custard बना लीजिए। जब आपको सर्व करना हो तो फ्रूट्स कट कीजिए और ठंडा ठंडा आप सर्व कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, हमने ओवरनाइट छोड़ दिया था। अब देखिए मैं चेक करवा रही हूँ, ये कितना एकदम गाढ़ा क्रीमी हो गया है। तो इसमें हमें जो भी फ्रूट्स खाना पसंद है वो डाल देंगे। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ इसमें एक मीडियम साइज़ के एप्पल को इस तरीके से सेब को छोटे छोटे पीस में कट कर दिया था। अनार मैंने एक पीस लिया था, उसे भी निकाल के अनारदाना भी डाल देंगे। अंगूर को इस तरीके से आप दो से बीच में दो पार्ट में कट करके डाल दें। दो केला मैंने काटा था पतले पतले स्लाइस में, अब अच्छे से मिक्स कर दें। तो देखिए है ना फ्रेंड्स, कितना गाढ़ा क्रीमी custard एकदम ठंडा ठंडा सर्व कीजिएगा। जो भी खाएगा खाता ही रह जाएगा, तारीफ़ करेगा। देखिए कितना क्रीमी लग रहा है ना, बहुत ही बहुत ही डिलीशियस, बहुत लजीज बनता है। और देखिए कितना आसान है ना, मिनटों में बन जाता है, कोई झंझट नहीं, बस झटपट से बन जाएगा। जो भी खाएगा बहुत ही तारीफ़ करेगा आपका। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप custard ज़रूर बनाइए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये custard का रेसिपी कैसा लगा। फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे जो नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स आप अपना वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दें, हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.